हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक मिस्सा टेग मेड है और सम लोग जिस कंपनी के उपर बात करने वाले हैं जीटियल इंफास्ट्रक्चर लिमिटेड है देखे ट्रेस जब हम लोगों ने लाज्ट टाइम डिसकस किया था तब तीन रुपए के आसपास था फिर इसमें गिरावट आई अभी दो रुपए के आसपास आ रखा है तो देखे जब हम लोगों सेवन मन्त पहले डिसकस किया या नहीं और आज बहुत ज्यादा अच्छा वालियूम भी जनरेट हुआ है तो मैं सचा आज डिसकस कर लेते हैं क्योंकि रैली की उमीद जो है वो ज्यादा यहाँ पे दिखाए देती है तो इसकी करन्ट फाइनेसल कंडिशन और चार्ट पे बात करेंगे इस वीडियो मे जो चैनल पे नहीं हो चैनल सब्सक्राइब कर लें और वेसें बेल जो प्रस करें तक कि आने वाले नेक्स अब्डेट आपसे मिसना हो आप वीडियो को भी लाइक कर दें जिससे और लोगों को यह सेर के बारे में पता चल सके आप यहाँ पे जॉइन कर सकते हैं इंफर स्रक्चर लेम्टेड को भाइप करना हैं पर हां अगर कम वालीउम के साथ कम कापिटल लगा के करते हैं तो अगर होल करते हैं तो आप को यह च्छा रीटर मिल सकता है उस हिसाब से इस में आपको investment करना चाहिए और हम इसा मन में रखना चाहिए कि आपको इसको प्राइज रैंज इसके लिए है तो समझते हैं इसी का अभी करेंटली कैसा हिसाब किताब चल रहा है तो जी टी एल दिखिए यहां पर दो रुपे पर ट्रेड कर रहा है अगले जो नंबर आने है वह नंबर 11 को है अर्निंग पर सेर देखिए अभी वन नेटिप में है इससाब से कंडिशन है यहां पे आप देख रहे हैं थ्री रुपीज नाइटी पैसे तक गया था जब लोगों ने मतलब एक रुपए पे इसको पकड़ा था इस जगह पे वहां से तो और भी अच्छा रिटन इस कंपनी ने दे दिया है पर 7 बंस से आपको देखे कितना ज़ तो काफी अच्छा गया था फिलाल अभी देखे दो रुपए के आसपास ट्रेट कर रहा है तो इसमें कहां पे एंट्री लें वो समझते हैं टेक्निकल इंडिकेटर नियूट्रल का बता रहे है हम लोग इसमें फाइंड करेंगे चार्ट में कहां पे पोजिशन बन रही है हाई लोग का डिफरेंस दिखा जाए ट्रेस तो पैंतालीस पैसे से चार रुपए तक गई थी मतलब जो लोग पैंतालीस पैसे के अरावंड इसको भाई कियोंगे वो तो माला माल हो गए होंगे पचास पैसे के आसपास भी अगर खरीदा होगा किसी ने तो वो काफी अच है तो क्या ही कुछ भी क्लोज नहीं है पर हाँ इसमें जो आप रैली का देख सकते हैं वो अच्छा खासा यहां पर मिल जाता है फेस वैल्यू 10 है तो एक बार भी सेयर इस्प्लेट नहीं हुआ है पर मोडस की वोल्डिंग इसमें बहुत ही कम है पर यहां पर मैंने की वोल्डिंग है जिसकी वैसे इसमें उमीज आखती है कि हाँ इन्वेस्मेंट करना चाहिए बाकि पिछले 12 मंत का नंबर देखा जा तो प्रॉफिट 10% बड़ा है और सेल 2% इसमें बड़ी है और इस बार के जो नंबर है वो 68% जो है मार्च वाले से बहतर है पर मैं आप को ट्रेजर सभी बता हूं अभी भी नंबर नेगटिब में ही चल रहे है और टाइम हाई की बात करें तो 106 रुपीज तक जा रखा है बाकि आपको मैंने बताई दिया अभी अम लोग उसी को समझते है आपको जो मैं नंबर का बता रहा हूं यह देखिए आप देखेंगे कि यहां पर जो ऑपरेटिंग से प्रॉफिट है वो 85 का रोड का हुआ इस बार जबकि लाश्ट टाइम नेगटिब में चले गए थे नंबर सेल तो बहतर थी पर एक्सपेंसे ज्यादा थे तो उसके वज़े से नंबर नेगटिब में थे तो इस बार जो है नेगटिब में इसके नंबर आया है पर ऑपरेटिंग से प्रॉफिट बना रही है एक अच्छी चीज यहां पर दिख जाती है बाकी आप यहां पर प्रॉफिट लॉस बुक पे नदर डालेंगे मार्ट 2010 से आपको नंबर करेंट तक दिखेगा और कंपनी लगातार लॉस में रही है और इ यह बहुत बड़ा आजाता है पर उपर आप देखेंगे कि कंपनी ऑपरेटिंग से प्रॉफिट बनाए जा रही है अधर इंकम डेप्रिशेशन इंट्रेस्ट में यह मार्खा जा रही है वहां से इसको लॉस पो रहा है बार बार तो इस हिसाब से इसकी कंडिशन है मतलब रिस्क बहुत जादा है क्योंकि कंपनी की कंडिशन उतनी बहतर नहीं है कैस फ्लो की बात करें तो कैस फ्लो बहतर है इसका मतलब बिजनस ठीक ठाक चल रहा है बाकी इसके आप देखेंगे कि जो रेसियो जैंडेप्टर डेज भी कम है यह सारी कंडिशन ठीक है यहां पर स सेयर की होलिंग है 60.96% और पब्लिक के पास आजाता है 33.83 तो मेली क्या है यह डियाइज वाले जो है यह मैनूपलेट करते हैं और जो पब्लिक वाले इन्वेस्टर 33% वाले हैं यह थोड़े मुश्किल में आ जाते हैं क्योंकि यह लोग तो अपना प्रॉफिट बुक करक पर फिलाल इनकी अगर होल्डिंग हिसाब से है तो एक अच्छे प्राइस रेंज में आपको भी मिल जाता है क्योंकि यह लोग भी होल्डी करके चल रहे हैं तो आपको इसमें अगर डिप मिलती है तो आप भी इसमें लेके चल सकते हैं देखे आपको जो फैरेंट्ली नज पर अच्छे नंबर लाइगी पर वही ट्रेयर्स रिस्क भी रहता है अगर आप लंबा होल्ड करना नहीं चाहते हैं अगर आपके अंदर वह पेसेंस नहीं है तो आप इसको अवार्ड भी कर सकते हैं फिलाल देखे इसमें वापस से उमीद जतरी है कि देखे आज इसमें नेगेटिव का चल रहा है अगर यह इस लेवल पर आकर रुक भी जाता है जो कि सेकेंड सपोर्ड मिल रहा है इसको एक रुपए पांच पैसे पास वही जो मैंने आपको लाश्ट टाइम रिक्मेंड किया था उसी प्राइज में वापस आपको मिलता है तो इसमें आप एंट्री के लिए जा सकते हैं फिलाल इसमें देखे और कहीं पर इसमें रुपने वाला जो जो नजर नहीं आता है अगर आप बीच में बाई कर लेते हैं तो आप वह भी कर सकते हैं पर हो सकता है कि फिर 50-50 वाले चांसे नीचे आने के भी ऊपर वाले ऊपर जाने के इस प्राइज में आपको खरीदना नहीं चाहिए क्योंकि इसमें फर्सने के चांसे ज्यादा होता है 50-50 कुछ पूफ नहीं करता है जब उमीद ज्यादा हो उपर जाने की तभी एंट्री लेना चाहिए फिलाल अगर यहां पर जनरेट कर लेता है सपोर्ट 1.85 पैसी के रा लेटर करना पड़ेगा सेयर में और लॉंग बिस्टिस पे आप इसको फिर लेके चल सकते हैं यही था फिलाल इंट्रा स्ट्रक्सितर पे अप्डेट थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो मिलते हैं आपको नेक्स कंपनी साथ नेक्स वीडियो में